हाई फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो मैं चैनल और मैं हूँ भारती और आज आपके लिए लेकर आई हूँ कश्मीर की एक नरसरी की वीडियो तो यह एक बाग था वहां पर उसमें एक नरसरी थी छोटी सी और मैंने उनसे पूछा कि क्या मैं वीडियो बना सकती हूँ तो उनने कि हाँ बनानी ची यह तो मैंने चाहा था कि मैं चलो कुछ प्लांट्स भी खरीद लेती हूँ लेकिन जो प्लांट्स हैं बहुत ज्यादा भी इसकी जो पहुत भाद ही चोटी थी तो लेना सेही नहीं था क्योंकि वह खराब हो जाती फिर कोई फायदा ही अह possess практически मली वहां पे था भी नहीं तो वह कुछ और केर टेकर टाइप थे कुछ दो-चार लोग दोनों ने बोलना कि कोई वात नहीं है आप वीडियो बना लो और यहां पे काफी सारे जो हमारे सर्दियों के फूलों के पौदे होते हैं वह लगाई हुए थे और छोटे-छोटे थे बिल माली है बुना होने की कारण तो इस तरह से यह काफी बड़ी नर्सरी थी और इसमें एक पौलीओस था जिसके दोनों साइड पे चुलर लगे थे चिसकी हवा काफी तेज थी लेकिं यह देखने में इस तरह से लग रहा है काफी स्लो है लेकिन यह बहुत देज चल रहा था और इसके अंदर शायद hybrid variety के जो सर्थियों के पौदे हैं वो लगाए गए थे seeds और इन में भी जो growth है अच्छी चल रही थी और यहां पे और भी कुछ plants जैसे जरेनियम और coleus और जो roses है उसकी cutting लगाई हुई थी और यह इस तरह से coleus लगे हुए थे और green color का coleus भी था मन कर रहा था लेने को लेकिन मैंने cutting ले नहीं तो मैंने सोचा कि ऐसे अच्छा नहीं लगता भी ना पूछे लेना और वेंडरिंग जीओ बहुत अच्छी लग रही थी अंदर शेर्ड में इसके जो color हैं बहुत ही खुबसुरत लग रहे थे और कुछ गुल्दावदी और भी गोनिया भी थे और यहां पे जरेनियम भी अच्छे चल रहे थे काफी इस तरह से कुछ ये nursery थी वहां की और इसके बाद हम वहां से चले गए थे और ये एक मंदिर में cosmos के फूल बहुत इच्छे के लिए हुए थे तो मैंने सोचा कि चलो वीडियो बना ही लेते हैं तो बहुत ही ज़ादा खुब्सूरत लग रहे थी और ये वो मंदिर है जहां पे आपकी कसम का एक सौंग है जैजैशिव शंकर उसकी शूटिंग यहां पे हुई थी और ये गुलमाग में है और ये काफी अच्छी जगह है लेकिन यहां पे बरफ पड़ती है तो तब ये बहुत अच्छा लगता है ये पूरा चारो तरफ से बरफ से डग जाता है और ये वो मंदिर है और इस तरह से वहां पर जैसे वीड के रूप में बहुत ही चोटी चोटी फूल वाइट कलर के खिलते हैं देखने में काफी पसूरत लगते हैं जो कि मैंने काफी जगह पे देखे किसी किसी जगह पे तो इतने जादा थे तो धूप पड़ने से ये बहुत जादा चमकते जिस तरह से सितारे चमक रहे हूँ तो ये थी मेरी आज के चोटी सी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलें फिर मिलेंगे नहीं वीडियो के साथ तब तक क पिली बाइब बाइब टेक केर